जय श्री राम, जय श्री कृष्णा। मित्रों, इस वीडियो में हम बात करेंगे भागवत गीता में लिखित अठारह अध्याय की। भागवत गीता के इन अठारह अध्याय में लिखित उन बातों का हम कैसे अपने जीवन में उपयोग करके अपने जीवन को सरल बना सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को बिना स्किप किए ध्यानपूर्वक देखते हैं तो आपको जीवन का सार समझ में आ जाएगा कि आपका जन्म किस लिए हुआ है और आपको अपने जीवन का अंतिम लक्ष्य कैसे प्राप्त होगा। भगवद गीता हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण धर्म ग्रंथ है जो mahabharat युद्ध के समय भगवान श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को दिए गए उपदेशों पर आधारित है। भगवद गीता में भगवान कृष्ण अर्जुन को धर्म, ज्ञान, भक्ति और कर्म की महत्ता के बारे में बताते हैं। भगवत गीता में यह सिखाता है कि मानव को अपना जीवन कैसे जीना चाहिए और धर्म का पालन करना चाहिए, हिंसा नहीं करनी चाहिए। हिंसा करने पर कर्मफल भी भोगना पड़ता है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि गीता का मुख्य उद्देश्य कर्मयोग है, जो जैसा कर्म करता है वैसा ही फल पाता। भागवत गीता का पहला अध्याय अर्जुन विषाद योग श्रद्धा और विश्वास की महत्ता को समझाता है। यह अध्याय भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के बीच हुए वार्तालाप का वर्णन करता है। इस अध्याय में अर्जुन अपने शिकारियों और अपने सबके साथ खड़ा होता हुआ अपने समक्ष उत्साह, असमंजस और विषाद का अभिव्यक्ति करता है। अर्जुन को अपने दोनों शिकारियों और राजा के रूप में अपने कर्तव्यों को समझाने के लिए कृष्ण उसके साथ खड़े होते हैं। अर्जुन को युद्ध करने में विश्वास की कमी होती है और वह दुख से भर जाता है। उसे अपने दोस्तों, परिवार के सदस्यों और गुरुओं के साथ युद्ध करने से विरति होती है। इस अध्याय में अर्जुन के मन की उदासीनता को देखते हुए भगवान श्री कृष्ण उसे उसके कर्तव्यों का स्मरण दिलाते हैं। वह उसे समझाते हैं कि उसे अपने कर्तव्यों के लिए युद्ध करना चाहिए और वह उसे युद्ध करने के लिए प्रेरित करते हैं। भगवद गीता का दूसरा अध्याय सांख्य योग के नाम से जाना जाता है। यह अध्याय ज्ञान और कर्म की तुलना करता है और इस दुनियादारी की महत्वपूर्ण विषयों को विस्तार से विवरण करता है।
इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से समझाते हैं कि कर्म का फल केवल फल के लिए नहीं होता है, बल्कि कर्म अपने आप में महत्वपूर्ण होता है। इसलिए अपने कर्मों के फल को छोड़ देने और कर्म करने के लिए निस्संदेह निर्धारित करना चाहिए। इस अध्याय में कृष्ण ज्ञान और विवेक की महत्ता पर भी बल देते हैं। उन्होंने बताया कि सत्य ज्ञान ही हमें छुटकारा दिलाता है और मोक्ष की ओर ले जाता है। यह अध्याय उन लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण है जो ज्ञान और कर्म के बीच उलझे हुए हैं और अपने धार्मिक और आध्यात्मिक जीवन को संतुलित करने की कोशिश कर रहे हैं। भगवद गीता का तीसरा अध्याय कर्मयोग के नाम से जाना जाता है। यह अध्याय कर्म के फल के साथ कैसे रहना है, धर्म की महत्ता और इच्छाओं के प्रभाव से कैसे बचना है जैसे विषयों पर ध्यान केंद्रित करता है। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि जो कुछ हम करते हैं उसका फल हमारे बस में नहीं होता है, इसलिए हमें कर्म करना चाहिए और उसके फल के बिना उसे छोड़ देना चाहिए। इस तरीके से हम इच्छाओं से मुक्त हो जाते हैं और कर्म के जरिए अपने को धर्म में समर्पित कर सकते हैं। इस अध्याय में यह भी बताया गया है कि धर्म के आधार पर ही हम अपने जीवन को संचालित कर सकते हैं और अपने कर्मों के फल को सही ढंग से स्वीकार कर सकते हैं। इसलिए इस अध्याय में धर्म और कर्म के महत्व के बारे में विस्तार से विवरण दिया गया है। भगवद गीता का चौथा अध्याय ज्ञान योग के नाम से जाना जाता है। यह अध्याय ज्ञान के महत्व के बारे में बताता है और उसके माध्यम से हमें मोक्ष की प्राप्ति की ओर ले जाता है। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बताते हैं कि ज्ञान का मार्ग अति उच्च और सूक्ष्म होता है। इसमें जीवात्मा और परमात्मा के बीच एकता का विवरण दिया गया है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि अंतिम अवस्था में सभी जीवात्माएं परमात्मा में विलीन हो जाती हैं और उन्हें संसार से मुक्त कर दिया जाता है। इस अध्याय में ज्ञान के महत्व का उल्लेख किया गया है, जिसके माध्यम से हम अपने असली स्वरूप को समझ सकते हैं और मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण ने ज्ञान के लाभ के बारे में बताया है, जो हमें स्वस्थ और संतुलित जीवन जीने में मदद करता है।
भगवद गीता का पांचवां अध्याय कर्मयोग के नाम से जाना जाता है। यह अध्याय कर्म योग के महत्वपूर्ण सिद्धांतों को समझाता है। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बताते हैं कि भगवान को समर्पित कर्म हमें मोक्ष का मार्ग दिखाते हैं। कर्म योग एक ऐसा मार्ग है जो हमें कर्तव्य का पालन करने के माध्यम से मोक्ष की प्राप्ति कराता है। इस अध्याय में बताया गया है कि भगवान के लिए समर्पित कर्म निर्बाध होना चाहिए और उसके फलों से संतुष्ट होना चाहिए। यह अध्याय भी बताता है कि विवेकपूर्वक कर्म करना चाहिए और भगवान के लिए समर्पित कर्म न करने से कर्म बंधन में फंसा रहता है। इस अध्याय में बताया गया है कि कर्म करने से बचने की कोई संभावना नहीं है, इसलिए हमें अपने कर्मों को शुद्ध बनाने की आवश्यकता है और भगवान के लिए समर्पित कर्म करने से हमारा कर्म शुद्ध हो जाता है। भगवद गीता का छठवां अध्याय आत्मसंयम योग के नाम से जाना जाता है। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को आत्मसंयम योग के महत्वपूर्ण तत्वों के बारे में बताते हैं। इस अध्याय में बताया गया है कि आत्मसंयम योग से हम अपनी मनस्थितियों को नियंत्रित कर सकते हैं। जब हम अपनी मनस्थिति को नियंत्रित करते हैं तब हम अपने आप को एक स्थिर एवं शांत स्थिति में रखते हैं। इस अध्याय में बताया गया है कि ध्यान और समाधि के माध्यम से हम अपने मन को नियंत्रित कर सकते हैं। इस अध्याय में बताया गया है कि आत्मसंयम के द्वारा हम अपने शरीर, मन और आत्मा को परमात्मा से मिला सकते हैं। इस अध्याय में बताया गया है कि जब हम अपनी मनस्थिति को नियंत्रित करते हैं तब हम भावनाओं से मुक्त होते हैं और अपने कर्मों को समझने में सक्षम होते हैं। भागवत गीता के सातवें अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से समझाते हुए कि जो समझ में नहीं आता उसके पीछे जाकर न रहें, बल्कि अपने कर्तव्यों का निर्वहन करें। उन्होंने उदाहरण दिए कि अर्जुन का धर्म युद्ध करना है और वे उसे इस धर्म के अनुसार करने का प्रेरणा देते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने इस अध्याय में समस्त उपदेशों के पीछे जो मूल तत्व होता है उसकी भी स्पष्ट जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि आत्मा अमर होती है और यह शरीर के अंतर्गत नहीं बल्कि उससे अलग होती है।
इसके अलावा उन्होंने जीवन और मृत्यु के संबंध में भी जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि जीवन एक अनंत चक्र है और मृत्यु के बाद आत्मा दूसरे शरीर में जन्म लेती है। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण ने उपदेश दिए हैं कि आत्मा सदा सच्चिदानंद स्वरूप होती है और उसे इस शरीर से अलग करके स्वयं को देखना चाहिए। भगवद गीता के आठवां अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को अपनी उत्तम भक्ति का वर्णन देते हुए उनसे ब्रह्मा ज्ञान की अधिक महिमा बताते हैं। इस अध्याय में अर्जुन भगवान की श्रद्धा के साथ सुनता है और वह जानता है कि भगवान का अनंत स्वरूप केवल उन्हीं को जानने योग्य है। अध्याय की शुरुआत में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि अच्युत, स्थिर और निश्चल भाव से मन से जप करते हुए उनका स्मरण करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण फिर उत्तम भक्त की गुणों का वर्णन करते हुए बताते हैं कि उन्होंने अपने आप को सभी श्रेष्ठताओं से ऊंचा कर लिया है और वह सदा भगवान का नाम जपता रहता है। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि सब प्रकार के भक्तों में उनका सबसे उत्तम भक्त होता है जो सदा उनकी भक्ति में लीन रहता है। भगवद गीता के नौवां अध्याय में भगवान कृष्ण अपनी उत्तम भक्ति के लक्षणों का वर्णन करते हैं। उन्होंने उत्तम भक्त का वर्णन किया है जो भगवान के प्रति शुद्ध भक्ति और निष्ठा रखता है। उनके लिए भगवान कृष्ण का कहना है कि जो भक्त उन्हें समर्पित है उन्हें वह हमेशा संरक्षित रखते हैं। इस अध्याय में भगवान कृष्ण उत्तम भक्ति के अलग अलग विधानों के वर्णन करते हैं। वे बताते हैं कि जो भक्त भगवान का नाम लेकर पूजा करता है वह उत्तम भक्त होता है। उन्होंने भी बताया है कि जो भक्त आत्मनिर्भर होता है वह भी उत्तम भक्त होता है। उन्होंने यह भी बताया है कि उत्तम भक्त शांत, संतुलित, त्यागी, साधुचित्त और परमात्मा में अभिन्न भाव रखने वाला होता है। इस अध्याय में भगवान कृष्ण ने यह भी बताया है कि जो भक्त भगवान के लिए कुछ नहीं मांगता उसे भगवान अपने आप ही सब कुछ देते हैं। भगवद गीता का दसवां अध्याय विभूति योग कहलाता है। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को अपनी विभूतियों का वर्णन करते हुए अपने दिव्य रूप को दर्शाते हैं।
यह अध्याय सैंतालीस श्लोकों में बना हुआ है। इस अध्याय के आरंभ में भगवान श्री कृष्ण अपने दिव्य स्वरूप का वर्णन करते हुए बताते हैं कि उनके सामने अर्जुन को क्यों डर लग रहा है और कैसे वे उसे अपने स्वरूप का दर्शन करवाने की इच्छा रखते हैं। वे कहते हैं कि उनका स्वरूप उस अनंत आकाश के जैसा है जिसे न तो कोई वस्तु घेरती है और न उसमें कुछ समाया जा सकता है। उनके स्वरूप में समस्त सृष्टि व्याप्त हैं। भगवान श्री कृष्ण अपने दिव्य स्वरूप के वर्णन के बाद अर्जुन को अपनी विभूतियों के बारे में बताते हैं। उन्होंने अपनी विभूतियों के विवरण दिया है, जैसे कि उनकी विभूतियों में से कुछ वस्तुएं हैं जो जीवन को संभालती हैं। भगवद गीता के ग्यारहवें अध्याय में अर्जुन दिव्य दर्शन का वर्णन करता है। कृष्ण ने अपने दिव्य स्वरूप का दर्शन दिया था और इस अध्याय में अर्जुन अपनी अश्रुपूर्ण भावनाओं को बयां करते हुए दिखाई देता है। अर्जुन देखता है कि कृष्ण अपने दिव्य रूप में असंख्य देवताओं के साथ दिखाई दे रहे हैं जो उनकी तारीफ कर रहे हैं। उन्हें समझ नहीं आता है कि कृष्ण इस रूप में कैसे हो सकते हैं और उनके मन में बहुत से सवाल उठते हैं। कृष्ण अर्जुन को समझाते हुए बताते हैं कि वे इस विश्व में सब कुछ हैं और सबके अंतर्गत हैं। वे संसार के सब भूतों के मध्य फैले हुए हैं और सभी जीवों के अंतर्यामी हैं। कृष्ण अर्जुन को यह भी समझाते हैं कि वे समस्त संसार के लिए एक दिव्य रहस्य हैं जिन्हें समझना बहुत मुश्किल है। भगवद गीता का द्वादश अध्याय भक्ति योग के नाम से जाना जाता है। यह अध्याय भक्ति और कर्म दोनों के माध्यम से भगवान को प्राप्ति के लक्ष्य के बारे में बताता है। इस अध्याय में भगवान श्री कृष्ण अपनी भक्तों को श्रद्धा के माध्यम से सच्चे स्वरूप को प्राप्त करने की सलाह देते हुए उन्हें अपने से एकांत में संवाद करते हैं। इस अध्याय के मुख्य विषयों में से एक भक्ति के महत्व पर ध्यान केंद्रित है। भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि भक्ति के माध्यम से उसे जाना जा सकता है जो निष्काम कर्म करता है और भगवान की सेवा में अपनी संपूर्ण भक्ति व प्रेम लगाता है। वे बताते हैं कि इस प्रकार की भक्ति से भक्त को अपने मन में समस्त भय और संशय दूर हो जाते हैं और उसे संसार के बंधन से मुक्ति मिलती है।
भगवद गीता के तेरहवें अध्याय में भगवान कृष्ण अर्जुन से जीव और प्रकृति के बारे में बताते हैं। उन्होंने बताया कि जीव और प्रकृति दो अलग अलग वस्तुएं होती हैं और जीव प्रकृति के अनुष्ठान से विभिन्न गुणों का प्राप्त होता है। भगवान कहते हैं कि प्रकृति में तीन गुण होते हैं, सत्व, रजस और तमस। सत्व गुण से ज्ञान, रजस से कर्म और तमस से अज्ञान होता है। जीव को सत्व गुण में स्थित रहना चाहिए ताकि वह मुक्ति प्राप्त कर सके। भगवान कृष्ण इस अध्याय में उन लोगों की भी चर्चा करते हैं जो शास्त्रों में अध्ययन करते हुए भी अनजान होते हैं। उन्होंने बताया कि शास्त्रों में अध्ययन करने से हमें सत्व गुण की प्राप्ति होती है, जो ज्ञान का स्रोत होता है। इस अध्याय में भगवान कृष्ण ने भी यह बताया कि ईश्वर सर्वव्यापी होते हुए भी समस्त प्राणियों के अंतर में स्थित होते हैं। भगवद गीता के चौदहवें अध्याय में श्री कृष्ण जी अर्जुन से संसार के तीन गुणों के बारे में बताते हैं और यह बताते हैं कि जीव इन तीनों गुणों से परे होकर ब्रह्मा प्राप्त करता है। उन्होंने सत्व, रज और तम गुणों की परिभाषा दी और यह बताया कि सत्व गुण से जीव ब्रह्मा की प्राप्ति करता है, रज गुण से जीव मानव जाति में जन्म लेता है और तम गुण से जीव तिर्यक योनि में जन्म लेता है। श्री कृष्ण जी ने बताया कि जो व्यक्ति सत्व गुण का आधार बनाता है उसे सुख, ज्ञान और आनंद का अनुभव होता है। इस अध्याय में यह भी बताया गया है कि शरीर की उत्पत्ति और नाश जड़ वस्तु से होती है जो अनित्य होती है। इसलिए जीव को अपने आत्मा के साथ एक ही भाव में रहना चाहिए जो अमर होता है। भागवत गीता के पंद्रहवें अध्याय में भगवान कृष्ण आत्मा की तुलना एक परम पेड़ से करते हुए उसकी उपमा देते हुए बताते हैं कि जैसे एक पेड़ अपने रूप के सभी अंगों से ऊपर की ओर बढ़ता हुआ जीवित रहता है, ठीक उसी तरह आत्मा जो ईश्वर का अंश होती है वह शरीर से ऊपर का उच्चतम तथा अटल धाम में स्थित होती है। इस अध्याय में भगवान कृष्ण ने फिर से संसार और मोक्ष के विषय में बताया है। वे बताते हैं कि इस संसार को एक पीपल के पेड़ के रूप में देखा जा सकता है, जिसकी जड़ें ऊपर की ओर होती हैं और शाखाएं नीचे की ओर फैलती हैं।
इस पीपल के पेड़ का रूप जीवात्मा के संसार से बाहर निकलने के लिए त्याग का है। भगवान कृष्ण ने इस अध्याय में जीवात्मा को आत्मा से जोड़ने तथा जीवात्मा को मोक्ष की ओर ले जाने के उपायों को बताया है। भगवद गीता के सोलहवें अध्याय में भगवान कृष्ण मनुष्य के दो प्रकार की प्रवृत्तियों के विषय में बताते हुए कहते हैं कि दैवी प्रकृति वाले मनुष्य सद्गुणों से युक्त होते हुए सुख और शांति का अनुभव करते हैं, जबकि आसुरी प्रकृति वाले मनुष्य दुर्गुणों से युक्त होते हुए दुख और असंतोष का अनुभव करते हैं। इस अध्याय में दैवी संपन्नता का विस्तृत वर्णन करते हुए भगवान ने दस गुणों का वर्णन किया है। इन गुणों को जानने से मनुष्य को समझने में आसानी होती है कि वह दैवी या आसुरी प्रवृत्ति वाला है। इस अध्याय में भगवान ने समझाया है कि दैवी प्रवृत्ति वाले लोग सदा सत्य और अहिंसा का पालन करते हैं, जबकि आसुरी प्रवृत्ति वाले लोग मिथ्या बोलते हैं और दूसरों को हिंसा पहुंचाते हैं। भागवत गीता के सत्तरहवें अध्याय में भगवान कृष्ण मनुष्यों की श्रद्धा को तीन भेदों में विभाजित करते हुए बताते हैं। पहला भेद उन्होंने सात्विक श्रद्धा का कहा है, जिसमें श्रद्धा से युक्त बुद्धि, वाक और कार्य होते हैं। ऐसी श्रद्धा उनको समर्पित होती है जो वेदों में वर्णित धर्म के अनुसार होती है। दूसरा भेद उन्होंने राजसिक श्रद्धा का कहा है, जो विवेक के आधार पर होती है और व्यक्ति को सुख देने वाली वस्तुओं के लिए काम करती है। तीसरा भेद उन्होंने तामसिक श्रद्धा का कहा है, जो बुद्धि को अज्ञानी बनाती है और जो अधर्म और अज्ञान के अनुसार काम करती है। उन्होंने इस अध्याय में यह भी बताया है कि श्रद्धा के आधार पर मनुष्य व्यक्ति कैसे होता है। वह जो भोजन, यज्ञ, तपस्या, दान और काम करता है, वह सब उसकी श्रद्धा से विवेकशीलता और निष्ठा के साथ होते हैं। भागवत गीता के अंतिम अध्याय अध्याय अठारह भगवान कृष्ण द्वारा संक्षेप में अर्जुन के लिए समस्त उपदेशों का संक्षेप दिया गया है। इस अध्याय में भगवान कृष्ण अर्जुन से कर्मयोग, ज्ञानयोग और भक्तियोग के तीनों का विवेचन करते हुए बताते हैं कि भगवान के भक्त होने से अन्योन्य संबंध बना रखना चाहिए। भगवान कृष्ण बताते हैं कि समस्त कर्म भगवान के लिए आराधना होता है और इसके लिए न किसी भी फल की आशा रखनी चाहिए। उन्होंने कहा कि सभी कर्मों का मूलभूत तत्व समर्पण होना चाहिए और यदि समर्पण सही भाव से किया जाए तो कर्म भगवान के लिए आराधना हो जाता है।
भगवान कृष्ण ने ज्ञान योग की महत्ता का भी बताया और यह बताया कि ज्ञान का उपदेश उसे समझने वाले को भगवान का समान है। ज्ञान द्वारा व्यक्ति अपनी स्वार्थपरता को त्याग कर संसार के समस्त दुखों से मुक्त हो सकता है। गीता के अनुसार व्यक्ति को अपने क्रोध पर काबू करना सीखना चाहिए। क्रोध आने पर व्यक्ति खुद पर नियंत्रण खो बैठता है और आवेश में आकर गलत काम कर बैठता है। क्रोध में लिए गए फैसले अक्सर गलत होते हैं, जिससे व्यक्ति आगे चलकर पछताता है। इसलिए क्रोध आने पर खुद को शांत करने का प्रयास करें। श्रीमद भागवत गीता के अनुसार हर मनुष्य को आत्ममंथन जरूर करना चाहिए। आत्मज्ञान के जरिए ही व्यक्ति को अपने गुण और अवगुण के बारे में पता चलता है। आत्ममंथन व्यक्ति को सही गलत का निर्णय करने में मदद करता है। इसलिए कुछ समय अकेले रहकर आत्ममंथन जरूर करें। श्री कृष्ण के अनुसार व्यक्ति को स्वयं का आकलन करना भी बेहद आवश्यक है। जब तक आप खुद को नहीं समझेंगे तब तक आप स्वयं से जुड़ा कोई भी फैसला मजबूती के साथ नहीं कर सकेंगे। जब मनुष्य अपने गुणों और कमियों को जान लेता है तब वह अपने व्यक्तित्व का निर्माण सही ढंग से कर पाता है। गीता के अनुसार हर व्यक्ति को अपने मन पर नियंत्रण रखना चाहिए। मन बहुत चंचल होता है और यही हमारे दुखों का कारण बनता है। जो व्यक्ति अपने मन पर काबू पा लेता वो सफलता की राह पर चल पड़ता है। ऐसा व्यक्ति सिर्फ अपने कर्म पर केंद्रित रहता है और लक्ष्य को आसानी से हासिल कर लेता है। श्री कृष्ण के उपदेश के अनुसार मनुष्य को उसके कर्मों के अनुरूप ही फल मिलता है। इसलिए परिणाम के बारे में सोचे बिना व्यक्ति को सिर्फ अपने कर्म पर ध्यान देना चाहिए। मित्रों, जो भी बातें आप लोगों ने अभी इस वीडियो में सीखी है और समझी हैं, उन बातों को अपने जीवन में जरूर अपनाएं। इससे आप सबका जीवन सरल और सुखी हो जाएगा। मित्रों, हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल ज्ञान वास्तु टाइम को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा अपने परिवार के सदस्यों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।